हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। एट Home Cooking में आपका मोस्ट वेलकम है। फ्रेंड्स, आज मैं एक sweet desert की रेसिपी लेके आई हूँ, जो ब्रेड से बनाया जाता है। ब्रेड खीर टोस्ट इसको बोला जाता है। अलग अलग जगहों पे इसका अलग अलग नाम भी है। तो फ्रेंड्स, इसके लिए मैं ये वाइट ब्रेड ली हूँ और इसके किनारों को मैं पहले निकाल लूँगी। सभी ब्रेड के किनारों को निकाल लूँगी पहले। तो फ्रेंड्स, अब इसको हम कट करके चार पीस बनाएँगे। एक ब्रेड का हम चार पीस बना लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, मैं कैसे कट कर रही हूँ। बस ऐसे ही हमें चार पीस बना लेना है सभी ब्रेड का। तो इधर मैं पीसेस कट कर ली हूँ। अब दूसरी तरफ हम एक पैन में एक कप milk डालेंगे। ये फुल फैट milk है और मलाई के साथ है। तो एक कप हम milk डाल दिए हैं। अब इसको हम पकाएंगे जब तक कि ये एक कप milk आधा कप ना हो जाए, तब तक हमें इसे पकाना है, बॉयल करना है तब तक। तो वन फोर्थ कप मैं इसमें डाली हूँ milk powder और वन फोर्थ कप मैं डाली हूँ नारियल का बुरादा, जो सूखा वाला नारियल आता है ना, उसका बुरादा मैं डाली हूँ। और वन फोर्थ कप अभी milk powder डाली हूँ और थोड़ा रुक के फिर से मैं one fourth cup milk powder डालूँगी। तो फ्रेंड्स, अब यहाँ पे वन फोर्थ कप और milk powder डाल के इसको अच्छे से मिक्स करूँगी। अब ये हो चुका है। अब मैं गैस का फ्लेम ऑफ कर दूँगी और ठंडा होने के बाद ये थिक हो जाएगा, मावा के फॉर्म में हो जाएगा। दूसरी तरफ कढ़ाई में हम घी डाल देंगे। घी मेल्ट हो जाएगा और गर्म हो जाएगा फ्रेंड्स। उसके बाद हम जो पीसेज किए थे ब्रेड के, उसको हम डाल देंगे और उसको बहुत ज़्यादा कलर चेंज नहीं करना है। मीडियम फ्लेम पे ही आप फ्राई कीजिएगा, हाई नहीं कीजिएगा, वरना बहुत जल्दी ये जल जाता है। ऐसे ही करके हम सभी फ्राई कर लेंगे। तो इधर सभी को फ्राई कर ली हूँ। अब चलिए आगे की प्रोसेस की तरफ। अब हम कढ़ाई में एक कप पानी डाले हैं और वन फोर्थ कप चीनी डालेंगे और इसमें food colour डालेंगे। इसका बनाएंगे चाशनी और चाशनी में तार नहीं लगाना है, बस एक थिक सी चाशनी बन जाएगी, चिपचिपी सी, बस इतना ही। ये हो चुका है फ्रेंड्स। अब गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और थोड़ा ठंडा होने देंगे। तो इधर हल्का सा ठंडा हो गया है, बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करना है। और ब्रेड की जो पीसेज हमने फ्राई किए थे उसको इसमें डीप करके और तुरंत निकाल देना है, इसमें छोड़ना नहीं है, डीप करके डालना है और उलट पलट के फिर निकाल देना है। ऐसे ही सारे पीसेस को डीप करके निकाल लेना है।
तो इधर सब रेडी हो गया, सब डीप करके मैं निकाल दी हूँ। अब ये जो खीर मैं बनाई थी milk powder, grated नारियल और milk का, देखिए वो कितना थिक हो चुका है मावा के फॉर्म में। उसको मैं bread के ऊपर एक लेयर लगा दूँगी और उसके ऊपर दूसरा bread में रख दूँगी और जो किनारे निकले हुए हैं स्पून से उसको ऐसे मैं निकाल दूँगी एक्स्ट्रा जो निकले हुए हैं खीर। अब ये बन के रेडी हो गया। देख सकते हैं ये एक sweet desert है, बहुत टेस्टी लगता है फ्रेंड्स। अगर आप नहीं बनाए हो तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और रेसिपी कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा।